नमस्ते दोस्तों हो मैं हूँ देवीदास और आज का मेरा वीडियो है कि रेल कर्मचारी ई पास को पीटीओ को किस तरह से कैंसिल करें। तो दोस्तों हो आप सबसे पहले अपने आईडी पासवर्ड डालकर और ओटीफाई ओटीपी को वेरीफाई करके लॉगिन हो जाएँगे। लॉगिन होने के बाद में इस तरह का डैशबोर्ड आएगा। डैशबोर्ड आने के बाद में आप क्या करोगे, ये पास के ऊपर क्लिक करोगे। पास के ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो माय इशू पास में जाना है आपको। जैसे आप माय इशू पास में जाओगे तो इस तरह का डैशबोर्ड दिखेगा। डैशबोर्ड दिखेगा तो आपको आपके इसमें पेज पर पीटीओ जो इशू हुआ है और जो पास इशू हो गई तो इस तरह से इंटरफेस दिख जाएगा। तो मैं और अच्छा दिखने के लिए मैं आपको इसको डेस्कटॉप वर्जन में क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों ये इस तरह से उसका पेज आएगा। अभी आपको ये पूरा और अच्छा भी दिख रहा होगा। तो ये ऊपर मैंने पीटीओ लिया है और नीचे ये पास ली है। तो इसको किस तरह से कैंसिल करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो आप देख रहे होंगे लास्ट में क्या है, कैंसिल पास लिखा हुआ है और ये क्रॉस का सिंबल भी है और कैंसिल लिखा हुआ है। तो आप क्या करोगे, इसके कैंसिल के ऊपर क्लिक कर दोगे। कैंसिल के ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इंटरफेस आने के बाद में आपका जो पास कैंसिल करना है या पीटीओ कैंसिल करना है उसका यूपीएन नंबर यानी यूनिक पास नंबर आ जाएगा जो ऊपर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर लिखा है अपलोड अप्रूवल डॉक्यूमेंट। आपको जिस चीज़ के लिए ये कैंसिल करना है उसका रीज़न लिखना है, या आपके पास ऐसा कोई प्रूफ हो या कोई मेडिकल मेडिकल के कारण आप नहीं जा पा रहे हो या पास कैंसिल करना चाह रहे हो, तो सर बहुत सारे रीजंस है, लेकिन उसको कैंसिल करना या नहीं करना मैं खाली बता सकता हूँ, लेकिन जो आपके जो अधिकारी है उन्हीं के ऊपर है कि वो किसको कैंसिल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, चाहे रीज़न आप जो भी दें। तो दोस्तों आपको क्या करना है, उसकी एक फ़ोटो ले लेना है। फ़ोटो लेने के बाद में पीडीएफ में कन्वर्ट करना है जो दो एमबी से कम हो। दो एमबी से ज़्यादा होगी तो अपलोड नहीं होगी। तो जो यहाँ जो चूज फाइल है यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ आपका डॉक्यूमेंट, जो भी डॉक्यूमेंट्स है मैं आपको अपलोड करके बताता हूँ।
ये देखो दोस्तों हो, मैंने यहाँ पे एक चीज़ फाइल आपको बताने के लिए अपलोड कर दी है, राइट हो गया है और नाम भी आ गया है। उसके बाद में आपको रीज़न फॉर कैंसलेशन देना है कि आप किस चीज़ के लिए उसको कैंसिल कर रहे हो। कैंसिल करने के बाद में आपको सबमिट कर देना है। यस are no का ऑप्शन आएगा। आप अगर आपको कैंसिल करना है तो यस कर दीजिए। तो यहाँ पर यस करने के बाद में यहाँ जहाँ अभी कैंसिल लिखा है तो कैंसिल हट के यहाँ अप्लाई करके आपको ऑप्शन दिख जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपका जो भी कैंसलेशन के लिए जो आपने अप्लाई किया है वो आपका सक्सेसफुली अपलोड हो गया है और आपके इंचार्ज के पास चला गया है। अभी कैंसिल करना नहीं करना वो उन्हीं के हाथ में है। कैंसिल होने के बाद में आपको नए सिरे से और फ्रेश और पास दिया जाएगा। तो आज के लिए ये मेरा वीडियो था कि आप किस तरह से पास या पीटीओ को कैंसिल कर सकते हैं। दूसरी बात इसी वीडियो के से रिलेटेड है दोस्तों हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पहले हम लोग ई एस एस में एडिट करते थे, व्यू एडिट माय डिटेल जो करते थे, अभी क्या है दोस्तों हो, ये अभी हमेशा खुलता नहीं है, ये समय समय पर ही खुलता है। मैंने इसका पहले देखा था कि सवेरे आठ बजे से शाम को आठ बजे तक की इसका टाइम दिया था, लेकिन कभी खुलता है कभी नहीं खुलता है, तो आपको टाइम देख लेना है। अगर नहीं खुलता है तो आपको परेशान होना नहीं है, उसको बाद में खोलकर देख लेना है। तो अगर जब भी ये ऑप्शन आए तब आप एडिट उसको कर सकते हो। दूसरी बात यह है तो बहुत सारे लोगों के लोग दोस्तों बहुत सारे लोगों के मुझे क्वेश्चंस आते हैं कि सर ऐसा कैसे करें, इसका कैसे करें, तो आपके हेल्प के लिए यहाँ पे ऑप्शंस है। यहाँ ऊपर देख रहे होंगे आपको, अगर हेल्प के ऊपर आपको क्लिक, क्लिक करते हो तो इस तरह से ऑप्शन आपको दिख जाएंगे। जिस किस भी संबंध में आपके कुछ क्वेश्चन हो तो यहाँ पर आपको उसके आंसर्स मिल जाएंगे। ये जो पीडीएफ में है यहाँ आप पढ़ सकते हैं। ये रेलवे के तरफ से पूरा दिया हुआ है कि आपके क्या प्रश्न है क्या नहीं है, यहाँ पे आपका क्लियर क्लेरिफिकेशन उसका मिल जाएगा। दूसरी बात, ये आई बटन के ऊपर आप क्लिक करोगे, एफ ए क्यू यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो कि जो भी आपके जो मन में प्रश्न है किस चीज़ के लिए है क्या है, आप परेशान मत हो। आप इसके ऊपर से आप क्लिक करके इसको पढ़ के आप उसको समझ सकते हो कि अभी क्या नए रूल्स आ गए, क्या आए हैं, अभी HRMS में समय समय पर अपडेट हो रहे हैं। तो यही अपडेट जो आपको अपडेट हो रहे हैं या हमको दिख जाएंगे और पढ़ने में भी आ जाएंगे। हम इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आपको हेल्प के लिए मतलब यहाँ दो जगह ऑप्शन आपको मिल जाएगा। जब या आप हेल्प के ऊपर क्लिक करोगे तो एक आप इसके बारे में पढ़ पाओगे, आपके प्रश्न दूर हो जाएंगे। और आप ये आई बटन के ऊपर भी आप अगर क्लिक करते हो तो भी आपको यहाँ से आपको प्रश्न का उत्तर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ज़रूरी नहीं कि सभी प्रश्न का उत्तर यहाँ मिल जाएगा, लेकिन मैक्सिमम रेलवे की तरफ से, HRMS की तरफ से जो भी यहाँ पर चीज़ें डाली गई है आपको वो कम से कम मिल तो जाएगी। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो था कि रेलवे पास बनने के बाद में किस तरह से उसको कैंसिल कर सकते हैं। तो ये वीडियो मेरा कैसा लगा ज़रूर बताएं, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much. और आपके मन में कोई प्रश्न हो तो मुझे ज़रूर पूछें, मैं उसका आंसर देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। Thank you very much.